Hello JEE champs. So student, आज जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं वो है how to manage your school and your IIT coaching. So students, आप लोगों ने भी ये डिफिकल्टी फेस की होगी। School और IIT Coaching या फिर जहां से भी आप कोचिंग ले रहे हैं उनके बीच में सिंक्रोनाइजेशन बिठाना मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये डिफरेंस क्यों आता है, क्या चीजें हैं जो हमें school में कवर कराई जाती है और क्या चीजें हम कोचिंग सेंटर में पढ़ते हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले school में किन चीजों पे फोकस किया जाता है। जब हम अपने school की बात करें तो जनरली वो स्टेट बोर्ड की मैं बात कर रहा हूं आपके, या फिर आपके सीबीएसई के सिलेबस की मैं बात कर रहा हूं। सो ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं। School का जो मेन फोकस होता है जनरली एनसीईआरटी पे होता है। सो एनसीईआरटी पे वो ज्यादा फोकस करते हैं। आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस कराए जाते हैं, ज्यादा थ्योरी पढ़ाई जाती है और इसके साथ-साथ डेरिवेशन पे ज्यादा फोकस होता है school में। ये आप लोगों ने भी फील किया होगा, राइट? आप लोगों के जो मिड टर्म एग्जामिनेशंस होते हैं या फिर जो भी आपके रेगुलर टेस्ट सीरीज होते हैं या टेस्ट जो आपके school में कंडक्ट किए जाते हैं, उनमें जो पेपर भी सेट होता है वो इसी के अकॉर्डिंग होता है। मेजर पोर्शन जो होता है उसमें आपको थ्योरेटिकल नजर आता है या फिर आप लोगों को थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, डेरिवेशंस आती हैं बहुत ज्यादा, न्यूमेरिकल्स उतने नहीं आते। बट जब हम बात करते हैं IIT JEE mains और JEE Advanced की, तो मैं स्टार्ट करता हूं सबसे पहले JEE mains के बारे में। JEE mains में अगर आप ध्यान से देखोगे, उसका सिलेबस देखोगे तो कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, वो सीबीएसई बेस्ड ही है या फिर आपके स्टेट बेस्ड स्टेट बोर्ड के जो एग्जामिनेशन है बिल्कुल वैसा ही है। थोड़ा सा लेवल बढ़ जाता है बट मोस्टली वही है। सो, अगर आप किसी टॉपर से बात करेंगे जिसने लास्ट ईयर टॉप किया है या जिसने under, under thousand rank score किया है, वो जरूर आपको ये सजेस्ट करेगा आपको एनसीईआरटी बिल्कुल नहीं छोड़नी है। मैं ये तीनों सब्जेक्ट्स के लिए कह सकता हूँ, जो भी आप सब्जेक्ट्स कवर कर रहे हैं सभी सब्जेक्ट्स के लिए मैं ये कह सकता हूँ। बट, uh, राइट now मैं आपको फिजिक्स में बता दूं तो ज़्यादा फर्क नहीं है। अगर आप JEE mains को सबसे पहले टारगेट कर रहे हैं, बिल्कुल अगर आपको आईआईटी के कॉलेज चाहिए तो भी आपको पहले JEE mains तो देना ही है। और अगर आप JEE mains में अच्छी रैंक स्कोर करते हैं you will get good NIT. So सबसे पहला काम है कि आपको वहां भी एनसीईआरटी करनी है। तो school और JEE mains या आपके जो कोचिंग सेंटर है यहाँ एक दूसरे से बिल्कुल सिंक में आ जाते हैं कि दोनों आप लोगों को एनसीईआरटी करने के लिए कहते हैं। डिफरेंस ये है, जब आप school में पढ़ते हैं आप लोग अपने नोट्स प्रॉपर बनाओ, वहां आप लोगों को बनवा, बनाने के लिए कहा भी जाता है और आपके नोट्स चेक भी होते हैं जनरली। सो आप एक काम जरूर करो, अपने नोट्स प्रॉपरली बनाओ। School को आप ऐसा मत सोचो कि जब school में कुछ पढ़ाया जा रहा है हम कुछ और पढ़ लें या पीछे बैठ के या कहीं और बैठ के कुछ अलग कर लें, नहीं, आप उसको भी इंपॉर्टेंस दो जो आपको कल, आपके रेगुलर क्लासेस में आपको पढ़ाया जा रहा है। आप प्रॉपर जब नोट्स बनाओगे, आप एक जरूर काम करो, आप उन टॉपिक्स को हाईलाइट कर लो या फिर उन डेरिवेशंस को हाईलाइट कर लो जो JEE mains के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है बट your school examination में उसका जो वेटेज है वो बहुत अच्छा है। आपके school एग्जामिनेशन के लिए तो वो इंपॉर्टेंट है ना, they are equally important for your school examination. So definitely आप उनको आइडेंटिफाई कर लो, these derivation are not useful for your JEE main examination but definitely definitely ये आप लोगों के एग्जाम्स में आएगी जो school एग्जामिनेशन है।
अब आप डेली बेसिस का स्केड्यूल कैसे मेंटेन करोगे? देखो ये तो हो गई एक ओवरऑल बात, बट अगर आप डेली स्केड्यूल की बात करोगे, आप स्कूल से आते हो, आप अपने स्कूल में टाइम देते हो, पूरा ड्यूरेशन स्कूल के एट टू नाइन आवर्स अपना स्कूल में दे के आते हो, है ना। सो, वहां आप लोग जब अपने कोई क्लास अटेंड कर रहे हो तो उसको बहुत सीरियस नोट पे करो। जैसा मैंने पहले बताया था, अपने नोट्स कंप्लीट रखो। ओके, अब हो सकता है प्रॉब्लम आप यहाँ फेस कर रहे हो क्योंकि जो करंट चैप्टर आपके स्कूल में चल रहा है, जो चैप्टर आपके स्कूल में अभी पढ़ाया जा रहा है करंटली, वो हो सकता है आपके कोचिंग में ना पढ़ाया जा रहा हो। ये इशू मैंने देखा है, मोस्टली स्टूडेंट एग्री करेंगे, ये आता है, आता है ना। सो, अब आपको क्या करना है, अब आप स्कूल तो चले ही गए हो और आप अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते, तो आप उन चीज़ों को पढ़ो जो स्कूल में पढ़ाई जा रही है। हो सकता है कोचिंग सेंटर में वो बाद में पढ़ाया जाए, क्योंकि स्कूल में मैंने देखा है वो सिलेबस जल्दी कंप्लीट करा देते हैं, वो थोड़ा शॉर्ट में रखते हैं, ब्रीफ में रखते हैं और एनसीईआरटी से बाहर ज़्यादा नहीं जाते, तो इसलिए वो जल्दी सिलेबस कंप्लीट करने का सोचते हैं, है ना। वो छोटे छोटे मतलब कम लेक्चर्स में भी वो चीज़ों को कवर अप कर लेते हैं, ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाते, सिंपल सिंपल चीज़ें बता देते हैं। जब आप अपने कोचिंग में पढ़ोगे तो आपका वो रिकैप होगा, वो चीज़ें आपको वहां भी पढ़ाई जाएंगी, तो आप अपने स्कूल में उन चीज़ों को समझ लो, आप सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी समझ लोगे, you will get a better recap in your coaching. तो वहां हो सकता है आपको इतनी डेरिवेशंस ना कराए, बस आप लोगों को क्वेश्चंस पे फोकस कराए, तो बेटर है ना, आपकी प्रैक्टिस डबल हो जाएगी। तो आप ये सिंक्रोनाइजेशन जरूर बिठाएं कि आपको अगर स्कूल में एनसीईआरटी पढ़ा रहा है तो आपके कोचिंग में भी आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कराएगा, तो आप लोगों को हेल्प ही मिलेगी। और अगर एक अच्छे बच्चे की बात की जाए, टॉपर्स की बात की जाए, वो कभी भी डरता नहीं है JEE mains और एडवांस की प्रिपरेशन के लिए स्कूल एग्जामिनेशन, क्योंकि उसी के अंडर कवर हो जाता है। बस एक्स्ट्रा आप लोगों को स्कूल एग्जामिनेशन में याद रखना है कि जैसे मान लो एक पर्टिकुलर डेट पे आपका स्कूल एग्जामिनेशन आ रहा है, आप जस्ट पहले उससे थोड़े पहले डेरिवेशंस पे ज्यादा फोकस करो। न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस तो आपको कराई जा रही है आपके कोचिंग सेंटर में भी, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अपना विजन क्लियर रखो कि हमें जेईई एग्जाम क्रैक करना है या फिर हमें किसी एनआईटी में जाना है, तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो JEE mains और स्कूल का सिंक्रोनाइजेशन है, डेफिनेटली है। पर अगर बात करें एडवांस के पेपर की, जब आप कोचिंग सेंटर में पढ़ते हो वहां आपको एडवांस के टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं। अब उन एडवांस के टॉपिक को आप कैसे कंपेयर करोगे? देखो एडवांस के टॉपिक करने जरूरी है और वो थोड़े से हाई लेवल होते भी हैं। सो आप लोगों को वो डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करनी है, आपको सोचना नहीं है स्कूल में एक दो मार्क्स आपके कट भी जाएंगे, इट डजेंट अफेक्ट यू, क्योंकि आपका जो टारगेट है वो एनआईटी में रैंक लाना है, या फिर मतलब बेसिकली JEE mains में अच्छी रैंक लाना है, एनआईटी में जाना है, या फिर आपका एडवांस का पेपर क्रैक करने के बाद एक अच्छे आईआईटी में जाना है, तो आपको इतना डरने की जरूरत नहीं है। स्कूल एग्जामिनेशन में थोड़ा एक्स्ट्रा थ्योरी आपको लिखनी पड़ती है, अगर आप एक दो नंबर कटवा भी लोगे कोई फर्क नहीं पड़ता। इफ यू आर स्कोरिंग 90% और लाइक दैट 85% से ऊपर भी आ जाता है, then it's good. Keep your focus on your coaching material, आप उस पर ध्यान दो, क्योंकि लॉन्ग विजन में अगर आप उन चीज़ों पर ध्यान दोगे आपका कॉन्फिडेंस इक्वली स्कूल एग्जामिनेशन में भी रहेगा। बस इतना याद रखो, जब आपके स्कूल एग्जामिनेशन आने वाले हैं तब थोड़ा सा फोकस स्कूल एग्जामिनेशन की तरफ बढ़ा दो और डेरिवेशन और ये चीज़ें कर लिया करो, उनको अच्छे से रिवाइज कर लिया करो। और डेली बेसिस पे तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, जब आप स्कूल से घर आते हो आप स्कूल में जितना चीज़ें कराई जाती हैं आप उसको वहीं रिवाइज करके वहीं फिनिश करो, और जब आप कोचिंग में आते हो तो आप चीज़ों को अच्छे से समझो, कंसेप्ट क्लियर करो, पाइलअप मत होने दो। ये हो सकता है कि कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आती है किसी पर्टिकुलर रीज़न की वजह से वो बहुत छुट्टियां ले लेते हैं या फिर बीमार हो जाते हैं या कुछ भी होता है, हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं जिसकी वजह से वो क्लासेस मिस करते हैं और बैकलॉग इकट्ठा हो जाता है। ऐसे केस में आइडेंटिफाई करो अपने मंथ के कैलेंडर में जाके कौन-कौन दिन छुट्टियां हैं आपकी, और वीकेंड्स पे मैक्सिमम चीज़ों को कवर करने की कोशिश करो। दो साल जम के डट के मेहनत कर लोगे ना बेटा, फिर आप लोगों को वर्थ लगेगी। आपको कभी फील नहीं होगा कि हमने वो दो साल खेले नहीं या फिर ये नहीं किया। थोड़े से शौक जो आपके हैं, जो आपके लाइफ के जो डिजायर्स हैं, उसको थोड़ा साइड में रखना पड़ता है। थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज, मैं ये नहीं कह रहा हंड्रेड परसेंट, थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज करो। जब आपको लगे कि हाँ अब आप बिल्कुल सही स्टेबल मोड पे हो, तब आप एंजॉय भी करो, मूवीज भी देखो, बट एक प्रॉपर स्केड्यूल बना के। अगर वो स्केड्यूल आपको अलाउ करता है देन डू दैट, ठीक है। And that was all about from my side. ये मेरी पर्सनल एडवाइस है सभी बच्चों को, और हो सकता है आप इस एडवाइस को फॉलो करोगे, बिल्कुल अगर आप इसको फॉलो करोगे तो हो सकता है कि आपका रिजल्ट आपको खुद इंप्रूवमेंट दिखाए, आपको नजर आए कि हाँ इसको करने से ये चीजें आई। कई बच्चे सुन के कह रहे होंगे सर सुनने में ये बातें अच्छी लगती है, बट क्या ये प्रैक्टिकल है, हम क्या इसको रोज कर सकते हैं? डेफिनेटली जब आप पहले दूसरे दिन करोगे तो आप नहीं कर पाओगे, हो सकता है आप हंड्रेड परसेंट इन चीज़ों को फॉलो नहीं कर पाओ। बट मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जो चीज़ें हमें मुश्किल लगती हैं ना, एक्चुअली उसी में हमारा फ़ायदा होता है। मुश्किल रास्ते ही जो होते हैं ना, जो कहते हैं ना, जो ये, ये मुश्किल वाले जो राह होते हैं, इन पे ही चलना है। ये जो डगर है वो इतनी सरल नहीं है, थोड़ी तो कठिन है। तो ये जो अच्छी आदतें हैं इसको सीखने में टाइम लगता है, बट जब आप एक बार सीख लोगे ना, इनको अपना लोगे, तो ये आपकी अपनी हो जाएंगी, फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो स्टार्ट में अपने आप को पुश करो इन आदतों की तरफ, बाद में ये चीजें आप खुद कर पाओगे, ऑटोमेटिकली स्पॉन्टेनियसली हो जाएगा। तो अब मैं आप लोगों से अलविदा चाहूंगा। अगर आपको ये अच्छा लगा ये सजेशन मेरा, तो आप अपने साथ अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और डेफिनेटली आप इन चीजों को डेली बेसिस पे फॉलो करें। I wish you all the very best.